हेलो फ्रेंड, मैं डॉक्टर ashish mahendra और एक बार मैं फिर से आपके सामने आया हूं और अपडेट लेके आया हूं जो खासतौर से 25 तारीख को ये जो नोटिस आया है nmc का, खासतौर से उन बच्चों के लिए जो Philippines में जिन्होंने एडमिशन ले रखा है। और ये उस बात को कहीं ना कहीं मोहर लगाता है जो मैंने अपने पास्ट वीडियोस में आपको बताया था कि जो एक जो BS कराया जाता है Philippines में MBBS से पहले जो बच्चे इंडिया में रह के BS करते हैं, ये कहीं ना कहीं मेडिकल का पार्ट नहीं है। अगर आप सब्जेक्ट्स देखते हैं तो वो आ, वो मेडिकल से कहीं ना कहीं तालमेल नहीं लगता, बल्कि जो हम टेंथ और ट्वेल्थ में पढ़ते हैं तो ऑलमोस्ट या कह सकते हैं बीएससी का पार्ट अगर हम लोग कहते हैं तो है। बट nmc ने इसको अभी एक नोटिस के जरिए इस कंफ्यूजन को पूरी तरह से ख़त्म कर दिया है। और इस इस नोटिस के बाद क्या फ़र्क पड़ता है, जिन बच्चों ने इवन 2020 में एडमिशन लिया था या 2021 में Philippines में एडमिशन लिया था, उस रूल के हिसाब से आपको रजिस्ट्रेशन यहाँ नहीं मिल सकता, क्योंकि आप जो वो BS पढ़ते हैं वो कहीं ना कहीं MBBS का पार्ट ही नहीं है। क्योंकि MBBS में आप अगर बेसिक साइंस भी लेंगे तो आपका एनाटॉमी, फिजियोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री जो सब्जेक्ट्स हैं वो तो आप पढ़ नहीं रहे हैं। आप जो इसमें पढ़ते हैं वो डेफिनेटली अपने टेंथ ट्वेल्थ के सब्जेक्ट जो कि मेंशन किया है कि आप बायोलॉजी पढ़ रहे हैं, आप साइकोलॉजी पढ़ रहे हैं, जो कि कहीं ना कहीं हमारे ट्वेल्थ का इलेवंथ का पार्ट हो जाता है। तो ये कहीं ना कहीं कॉन्ट्रेडिक्ट है। अब इसमें देखिए nmc से तो रिलीफ फिलहाल नहीं मिलनी, ये तो क्लियर है। जो बच्चे कोर्ट में हैं, ये मैटर कुछ लोग कोर्ट भी लेके, तो हो सकता है कोर्ट से कोई रिलीफ मिल जाएगी तो बहुत अच्छा। मैं चाहूंगा भी कि जो बच्चे ऑलरेडी एडमिशन ले चुके हैं एटलीस्ट उनको तो रिलीफ मिलना चाहिए। जो भी रूल है वो आगे के बच्चों के लिए है, बट अभी ऐसा दिखता नहीं लग रहा, क्योंकि जो nmc का मूड है उसके हिसाब से 2020, या आप ये भी मान के चलिए कि जो बच्चों ने जो MD में एनरोल हो गए थे इस नोटिस के आते आते, यानी दो साल पहले जिन्होंने कभी BS में लिया होगा, एनमैट पास कर लिया होगा और वो MD में एनरोल करे होंगे, तो इस जो nmc का सत्रह तारीख को जो गैजेट आया था तो वो तो फिर भी एलिजिबल हो जाएंगे, वो बच जाएंगे इसमें। लेकिन वो लोग जो इसके बाद कहीं ना कहीं एडमिशन इसके बाद ले रहे हैं, ये जो जिन्होंने इस गैजेट के समय या गैजेट से पहले BS में एडमिशन लिया है, वो भी इनएलिजिबल है। इसमें एक चीज़ और बहुत इंपॉर्टेंट मैं आपके हाईलाइट करूंगा कि जो नीट मैंडेटरी होता है तो आपका नीट जो पासिंग स्कोर होता है वो तीन साल के लिए वैलिड होता है, और आपका जो ये तीन साल है वो BS में नहीं मान रहे हैं। तो कहीं ना कहीं जैसे आप BS कर रहे हैं तो BS में अगर आपका वो मान के चलिए आपने अगर 2020 में एडमिशन लिया है तो 20, 21, 22, तो 22 तक अगर आप MD में चले गए हैं तो वेल एंड गुड, आपका तीसरा साल है। अगर आप 21, 18 या 19 का नीट स्कोर लेके और MD में बाद में जा रहे हैं, तीन साल का ड्यूरेशन पूरा होके, तो इस नोटिस के हिसाब से आपको नीट क्वालिफाई भी करना पड़ेगा दोबारा और एनमैट भी पास करना है। तो ये आपको थोड़ा सा क्लियर पिक्चर लेनी पड़ेगी और इसमें मेरे हिसाब से थोड़ा और वेट करिए, अगर कोई एक्सप्लेनेशन आता है, ज़रूरत पड़े तो आप मेल करिए, आप कॉल करिए nmc को, आप विजिट करिए, जो भी हो आप इसमें। और मुझे कोई अपडेट मिलेगा डेफिनेटली मैं आपको बताऊंगा। धन्यवाद।